बारिश की इस रिमझिम फुहार को देखिए, कितना अच्छा लगता है ना जब किसी दिन ऐसा मौसम किया होता है, बरसता हुआ पानी और एकदम खूबसूरत सा दिन। ऐसे में मन करता है कि कुछ अच्छा करें, कुछ अच्छा बनाएं, पूरी फैमिली को कुछ अच्छा बना के खिलाएं। इससे क्या होगा, बारिश का पूरा मज़ा ही दुगना हो जाएगा। ऐसे ही बहुत ही टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि खासकर इस बारिश के मज़े को दुगनी कर देगी। और इसी बारिश के सीज़न में खूब सारे भुट्टे मार्केट में मिलते हैं। ये है देसी भुट्टा, देसी मकई, जो कि बारिश के सीज़न में पूरे बाज़ार में मिलते हैं और काफ़ी हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी होते हैं। इसी का एक नाश्ता मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। तो सबसे पहले देसी मकई या भुट्टा जो भी कहते हो आप, इसे अच्छे से छील लेना है। तो यहाँ पे मेरे घर में भी भुट्टा आया था, दो से तीन भुट्टा इस तरह से मैंने छील लिया है और ये देखिए दाने निकल गए हैं। मकई बिल्कुल ताज़ा होना चाहिए, दूध वाले, जिससे जिससे आप दबाएं तो दूध निकले, वो वाला भुट्टा होना चाहिए। दाना इस कप से दो कप है, ये फूटा हुआ कप है जो मैं चावल के डिब्बे में रखती हूँ, इसी से मेज़रमेंट करती हूँ चावल का। तो दाने दो कप हैं इस कप से और इसी कप से आधा कप मैंने इसमें चावल डाल दिया है। जब भुट्टा छिल जाए उसमें आप चावल मिला दीजिए आधा कप। चावल से क्या होगा, हमारा नाश्ता बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी बनेगा। बहुत ही अच्छे से आपको इसे धो लेना है, वॉश कर लेना है और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के, जो भी आपका पीने का पानी हो उसको डाल के इसे ढक के रख दीजिए कम से कम आधे घंटे या एक घंटे की, आधा घंटा मैक्सिमम आधा घंटे के लिए ढक के रख दीजिए, जिससे चावल फूल जाएगा और दाने भी काफ़ी सॉफ्ट हो जाएंगे। वैसे ये सॉफ्ट दाने ही हैं ताज़े मकई के। फिर उसे बिना कुछ डाले, मतलब अभी आपको कुछ नहीं डालना इसमें, मिक्सर के जार में पीस लीजिए चिकना। और जब ये नाश्ता बनाना हो तभी आप पीसिएगा, क्योंकि इसका बैटर पीस के रख रखने के बाद इसका टेस्ट बदल जाता है। तो फटाफट से पीस लेंगे हम। वही देखिए हमने मिक्सर के जार में इसे पीस लिया है और पीसने के बाद इसका बैटर कुछ इस तरह से दिख रहा है। तो इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है, मैं सिर्फ इसमें थोड़ा सा पानी और डालूंगी ताकि ये बैटर पतला हो जाए। तो आपको कंसिस्टेंसी ध्यान देना होगा, बिल्कुल इस तरह का कर लीजिए। जैसे हम लोग इतना पतला, कैसे बताऊं मैं आपको, इतना पतला तो हम लोग चीला भी नहीं बनाते, मतलब बहुत ही रनिंग नहीं, लेकिन हाँ इसमें इस बैटर में मैंने आधा गिलास से थोड़ा सा कम पानी डाला है। फिर एक भारी तले का पैन चढ़ा दीजिए गैस पे, एक चम्मच इसमें कुकिंग ऑयल डालिए, थोड़ा सा जीरा और एक छोटी सी हरी मिर्च कट करके मैंने डाला है, एक बारीक प्याज कट करके डाला है मैंने। ध्यान दिया आपने, मैंने तेल, तेल में जीरा, हरी मिर्च और एक प्याज इसे डाल के पैन में थोड़ा सा बस हमें इसे हल्का पिंक होने तक मतलब सौते करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसमें ब्राउन नहीं करना है, एकदम ज़्यादा जलाना नहीं है, बस हल्का सा ये गुलाबी हो जाए। फिर मैंने यहाँ पे एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है और एक मुट्ठी भर के हरा धनिया। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, फ्लेवर आएगा और नाश्ता भी देखने में बहुत खूबसूरत होगा। तो यहाँ पे चिली फ्लेक्स और हरा धनिया डाल दिया मैंने। उसके बाद जो हमने बैटर, मतलब जो भुट्टे और चावल का बैटर तैयार किया है, उसे इसमें पलट देंगे और गैस का फ्लेम कर देंगे एकदम लो और फटाफट से इसे चलाते रहेंगे। बस एक मिनट के अंदर ये बहुत ही अच्छे से जमने लगेगा। आप कोशिश करिएगा नॉन स्टिक पैन लीजिएगा जिससे ये चिपकेगा नहीं। इसी में आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है और बहुत ही थोड़ा सा, लगभग दो से तीन चुटकी हल्का सा चीनी। चीनी बहुत अच्छा बैलेंस करेगा टेस्ट को। और ये देखिए लो फ्लेम पे बस ऐसे ही एक दो मिनट चलाइए और ये एकदम अच्छे से टाइट डो की तरह तैयार हो जाएगा। मैंने नॉन स्टिक इसलिए बोला था जिससे बहुत ही अच्छे से ये बन जाता है, चिपकता नहीं है। मेरा ये नॉन स्टिक नहीं है, हार्ड एनोडाइज है। मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डाला है, जिससे इसका टेस्ट बहुत चटपटा हो जाएगा। भुट्टे का भुट्टे के अंदर अलग से स्वीटनेस होती है और उस पर मैंने हल्की चीनी और डाली है, नमक, चाट मसाला, इससे ये बहुत ही यमी, बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। तो डो को थोड़ी देर के लिए रख दीजिए ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। जब ये ठंडा हो जाए फिर हाथों में इस तरह से थोड़ा सा तेल और उसके ऊपर भी हल्का सा तेल टपका के आप इसे अच्छे से गूंद लीजिए। जैसे आटा गूंथते हैं ना, ठीक उसी तरह से आपको थोड़ी देर तक इसे गूंथना होगा। गूंथने के बाद बिल्कुल रोटी के आटे की तरह ये सॉफ्ट और एकदम चिकना हो जाएगा। थोड़ी देर के लिए आप लगभग एक मिनट के लिए इसे हाथों में तेल लगा के गूँथ लीजिए। तो ये देखिए इसकी डो एकदम अच्छे से तैयार हो गई। अब क्या करना है, छोटी-छोटी लोई लेना है। जितनी बड़ी रोटी की लोई होती है ना फुलके की, बस उतनी बड़ी लोई लेना है और लोई के बीच में आप इस तरह से गड्ढा कर दीजिए, टैप कर दीजिए, तो ये बड़े के शेप में आ जाएगा। तो ये देखिए कितना सुंदर <laughs> ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। और ये इस तरह से एक एक बड़े को आप तैयार कर लीजिए। तो ये बहुत ही जल्दी बनता है नाश्ता, बहुत ही फटाफट। जो भी टाइम है भुट्टे को छीलना है तो भुट्टे को छीलने के लिए आज तक, आज तो आजकल तो बहुत तरह का टेक्निक, इसके लिए एक अच्छी सी पीलर भी आती है जो जिससे भुट्टा छिल जाता है। मेरे पास है नहीं तो मैं हाथों से ही छीली हूँ। तो ये देखिए इस, इस तरह से हम आप सारे बड़े तैयार कर लेंगे। और ये इतना अच्छा डो तैयार होता है, बिल्कुल हाथ में आपके नहीं लगेगा। थोड़ा सा हाथों में पानी या तेल लगा के आप इसे बनाते जाइए तो बहुत ही आराम से ये बन जाएगा। ये देखिए यहाँ पे इसका साइज़ आप देख सकते हैं, इस तरह से मैंने बना लिया है। तो फटाफट से सारे बड़े आप ऐसे ही तैयार कर लीजिए और थोड़ी देर में ही मैंने सारे बड़े तैयार कर लिए हैं। और उसके बाद मैंने लिया है सफ़ेद तिल। थोड़ा सा प्लेट में सफ़ेद तिल फैला लीजिए और एक एक बड़े के एक एक साइड पे इस तरह से तिल को कोट कर लीजिए। बस एक साइड, दोनों साइड नहीं, बस एक साइड ही आप लगाइए, उससे भी बहुत ही अच्छा क्रिस्पनेस आएगा और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा। तो दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में तेल डाल के, जिसमें आपको डीप फ्राई करना है, वो तेल डाल के चढ़ा दिया है। और ये अच्छे से जब तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाए तो एक एक करके ये बड़े तेल में डाल लीजिए। कम तेल, बहुत ज़्यादा तेल ये नहीं पीता है, कम ही तेल सोखता है। और आप इसे हाई फ्लेम पे फटाफट से तल लीजिए, क्योंकि हमारा जो डो है वो ऑलरेडी पका हुआ है, तो बहुत ज़्यादा इसमें मतलब नीचे से अंदर से पकाने की ज़रूरत नहीं, ऊपर ऊपर क्रिस्प हो जाएगा, नीचे बहुत ही अच्छे जाली बन जाएंगे। आप देखिए जब भी बनाएंगे ये फटाफट से तेल में रेडी हो जाएंगे डीप फ्राई होके, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस थोड़ी देर में, मतलब एक से डेढ़ मिनट में ये बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा इसका। तो आप इसे पलट दीजिए, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। और ये दोनों तरफ जब बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो जाए फिर हम इसे बाहर निकालेंगे। ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे से डीप फ्राई हुआ है। तेल बहुत ज़्यादा ये वाला नाश्ता नहीं सोखता है और फटाफट से एकदम हाई फ्लेम पे ये क्रिस्प हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एक बार में चार छः डाल के फटाफट से इसे तल लीजिए। थोड़े बहुत जो तिल हैं वो तेल में बाहर आ जाएंगे, लेकिन बहुत ही अच्छे से इसके अंदर तेल तिल जो हमने चिपकाया है वो लगा भी रहता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये रेडी हो चुके हैं। और बस यहाँ पे हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो कर लेंगे, क्योंकि ये ऑलमोस्ट ऊपर से क्रंची हो चुके हैं। लो फ्लेम कर लें और फिर देखिए इसे मैं अब बाहर निकाल लेती हूँ। तो एक एक बड़े के कलर देख के आप समझ सकते हैं कि कितना अच्छा क्रिस्प हुआ है। इसे जब भी बनाएं आप तो तुरंत बनाएं और गर्मा-गर्म सर्व करें। फिर आप देखिए सारे समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी जो भी नाश्ता सबको बारिश में चाहिए होता है वो सब फेल हो जाएगा, सबको यही अच्छा लगेगा, क्योंकि ये भुट्टे के बने हुए हैं तो काफ़ी हेल्दी भी हैं। बच्चे अक्सर भुट्टा नहीं खाते हैं तो उन्हें ये भी नाश्ता बना के दीजिए, फिर देखिए सब कितने चाव से खाते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो तरह की चटनी बनाई है, एक तो धनिया और टमाटर की जो बड़ों को पसंद है, और यहाँ पे मैंने करी पत्ता और दही वाली चटनी बनाई है। इसकी रेसिपी मैंने लास्ट वीडियो में बताई थी आपको, जो बच्चों की पसंद है। तो ये वाले बड़े बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, देख सकते हैं आप कितना प्यारा लग रहा है लुक इसका। और ये बहुत खाने में बहुत अच्छा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रंची होते हैं। तो ज़रूर इस मौसम में, इस बारिश में और इस भुट्टे के सीज़न में आप इस रेसिपी को बनाइए और घर में सभी को खिलाइए। सबको बहुत पसंद आएगा, सब आपसे बार-बार इसे मांगेंगे और सबकी फेवरेट बन जाएगी। तो मैं अब मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ये वाले बड़े बनाइए और सबको खिलाइए। चटनी आपकी मर्ज़ी की होनी चाहिए, जो पसंद है उसी के साथ ही अच्छा लगेगा, सॉस के साथ भी।